पुस्तक फकीर, ऑडियो नंबर बारह। रुद्र अपनी भूतकाल की यादों के ताने बाने में उलझा हुआ उठा और कॉटेज की ओर चल दिया। घर के पास ही उसे सेठ और एक और व्यक्ति इंतज़ार करते दिखे। उसने मन ही मन उन्हें कोसा और बाबा को याद करने लगा। सेठ ने जल्दी से आगे बढ़कर रुद्र के पाँव छुए। रुद्र इस व्यवहार से हैरान हो गया। उसने सोचा कि सेठ तो उम्र में उससे बड़ा है और ना ही उसने ऐसा कोई काम किया है कि उसे इतना आदर सम्मान दिया जाए। इतने में सेठ ने बताया कि रुद्र ने जो कुछ भी कहा था, वह सब सच निकला। अमेरिकन कंपनी के साथ उसका सौदा बन गया है। उन्होंने उसे अमेरिका में ऑफ़िस खोलने के लिए बुलाया है। उसकी बेटी नौकरी छोड़कर अमेरिका में काम शुरू करने के लिए मान गई है। इतना कहते कहते सेठ का गला रुंध गया और वह सुबकियाँ भरने लगा। सेठ ने बहुत भावात्मक होते हुए रुद्र को बताया कि यदि उसने सेठ से बात ना की होती तो वो अब तक बर्बाद हो चुका होता। लेकिन दोस्तों, इस पुस्तक फकीर का मुख्य किरदार रुद्र इतना सुलझा हुआ है कि उसे एक पल को भी अभिमान नहीं हुआ। उसने मिस्टर सेठ को अपने आप को संभालने के लिए कहा। उसने सारा क्रेडिट भगवान को देते हुए कहा कि वह तो खुद ही नहीं जानता कि उसने कैसे और क्यों बात की। शायद भगवान उसके द्वारा मिस्टर सेठ की मदद करना चाहते हों। और रुद्र ने कबूल किया कि उसके पास तो ऐसी कोई ताकत ही नहीं। यहाँ लेखक RUZBEH N BHARUCHA ने रुद्र के माध्यम से बाबा के एक और सुंदर उपदेश को उजागर किया कि पियानो जो कि संगीत वाद्य है, उसे एक क्षण के लिए भी अपने भीतर से निकल रहे उस दैवीय संगीत का श्रेय नहीं लेना चाहिए, क्योंकि संगीतज्ञ ही उस धुन को बजाने के लिए उत्तरदायी है। यानी हमें हर काम को पूर्ण समर्पण भाव से करना चाहिए। कर्तापन के भाव से अलग होकर उस परम शक्ति का माध्यम बनकर केवल साक्षी भाव से उस कार्य को होते हुए देखना चाहिए। लेकिन मिस्टर सेठ तो रुद्र से इतने प्रभावित थे कि उस दिन वो अपने साथ अपने एक रिश्तेदार को भी रुद्र से मदद दिलवाना चाहते थे। उन्होंने रुद्र से उसकी मदद करने के लिए प्रार्थना भी की। रुद्र ने उस नवयुवक और उसके साथ खड़ी एक सुंदर लड़की को देखा। दोनों ही छोटी उम्र के थे। उन्हें देखकर रुद्र के मन में अजीब सी उदासी छा गई। लेकिन उसने महसूस किया कि उसकी सांस एक बार फिर बड़ी सहज और नियमित हो गई है। उसे विश्वास था कि कोई उसे उस जोड़े के बारे में बोलने के लिए मजबूर कर रहा था।
उनके भविष्य में झांकने के लिए विवश कर रहा था। रुद्र ने उन्हें कॉटेज में आने को कहा और बेडरूम में जाकर बाबा के पूजा वाले आसन पर बैठ गया। उसके पास कोई चारा नहीं बचा था। कोई उसके धागे खींच रहा था और वह उस अदृश्य खिंचाव का प्रत्युत्तर दे रहा था। वह उठा, बाथरूम में जाकर मुँह, हाथ व पैर धोया। वापस लौटकर उसने सिर का बांधना बांधा। उसके मन में अगरबत्तियाँ जलाने की इच्छा हुई, सो उसने मोमबत्तियाँ जलाकर रख ली। उसने आँखें बंद की और उस पल के साथ बहने लगा। तभी उसने अपने गुरु का नाम लिया और कोई शक्ति उससे बुलवाने लगी। रुद्र ने उस लड़के को बताया कि वो उसके साथ आई लड़की के साथ शादी करना चाहता है, लेकिन उसकी माँ उस शादी के खिलाफ है। उसके पिता उनका साथ देना चाहते हैं, लेकिन वे उसकी माँ से डरते हैं। उनकी गलती नहीं है, क्योंकि बचपन में ही उन्हें निस्वार्थ प्रेम की शिक्षा देने की बजाय उत्तरजीविता सिखाई गई। उन्हें सिखाया गया कि खुशी व आनंद प्रकट करने का संबंध अपराध बोध से है। इसलिए वे प्यार और प्रसन्नता का साथ देने से कतराते हैं। उसका परिवार, धर्म, वित्तीय असमानता और सामाजिक स्तर के नाम पर आपत्ति कर रहे हैं। वास्तव में उसका, उसकी शादी ऐसी जगह करना चाहते हैं जहाँ से अधिक मात्रा में दहेज मिले। लेकिन यदि तुम इस लड़की से शादी करना चाहते हो तो इसके लिए तुम्हें कुछ काम करने होंगे। तुम्हें चालीस दिन तक हर रोज दो घंटे प्रार्थना में लगाने होंगे, जो कि उस लड़के को नामुमकिन सा कार्य लगा, क्योंकि वह तो कभी दो मिनट भी प्रार्थना नहीं करता था। रुद्र ने बताया कि यदि वो दिन के हर घंटे में से दस मिनट भी प्रार्थना करे तो रोज के दो घंटे से ज़्यादा समय प्रार्थना में दे सकता है। यदि वह उस लड़की के साथ रहना चाहता है तो उसे वह सब कुछ करना होगा जो रुद्र उसे बता रहा था, जिसमें रोज के दो घंटे प्रार्थना में लगाने होंगे, सुबह, शाम और रात को तेल के दीपक जलाने होंगे और पिछले साल धंधे के लाभ में से पाँच प्रतिशत गरीबों के नाम से निकालकर किसी अनाथालय में दोगे जो वास्तव में उसके हकदार होंगे। ये सब चालीस दिन के अंदर ही करना है। और आखिरी बात, तुम धन या किसी भी रूप में जो भी कमाओ, किसी को बताए बिना उस लड़की को दोगे। और यदि तुम चालीस दिन में ये सब करते हो तो मैं वादा करता हूँ कि ये लड़की जन्म जन्मांतर तक तुम्हारी होगी।
रुद्र ने उस लड़के को यह भी बताया कि वो स्वामी अक्कलकोट महाराज को मानता है, जिसे सुनकर वह लड़का अचंभित हो गया और हामी भी बरी। रुद्र ने कहा कि पैसा तुम्हें लड़की के नाम किसी अच्छे बैंक में फिक्स डिपॉजिट के रूप में डालना होगा और तुम्हारा परिवार चाह कर भी तुम्हारे मिलन को नहीं रोक पाएगा। अब जाओ, ईश्वर तुम्हारा साथ देगा। अल्लाह मालिक, साईं राम। रुद्र की आँखों में आँसू आ गए। उसे महसूस हुआ कि एक ही पल में जो उसने उनका भविष्य देख लिया था, ये भविष्यवाणी बाबा की ही हो सकती है। उस युवा जोड़े ने रुद्र के पाँव छुए। इस बार रुद्र की को संकोच नहीं हुआ। जैसे ही वे दोनों कमरे से बाहर निकले, रुद्र मिस्टर सेठ के पास गया। रुद्र ने गहरी सांस छोड़ी। उसे बहुत अधिक थकान महसूस हो महसूस हो रही थी, जैसे किसी ने उसकी हड्डियों में से मज्जा सोख ली हो। उस लड़के का भविष्य देखकर वह खुद को बीमार, थका हुआ और डरा हुआ महसूस कर रहा था। तभी मिस्टर सेठ ने रुद्र से पूछा कि क्या सब ठीक हो जाएगा? तो रुद्र को सब कुछ सही सही बताने के लिए बहुत हिम्मत बटोरनी पड़ी और मिस्टर सेठ को बताया कि वह लड़का नौ सप्ताह में मरने वाला था और ना आप ना रुद्र उस बारे में कुछ कर सकते हैं। उन्हें ध्यान रखना पड़ेगा कि वह लड़का रोज पूजा करे और उसका पैसा उस लड़की के नाम कर दे। प्रार्थना और दान पुण्य से उसकी आत्मा को शांति मिलेगी, पैसे से लड़की की मदद होगी जो कभी शादी नहीं करेगी। वह उनचास साल की उम्र तक उस पैसे से अपना भरण पोषण कर सकेगी। उसे कम से कम तीस साल का जीवन और जीना है। बाबा चाहते थे कि उस लड़की की पूरी देखरेख की जाए, क्योंकि अगर वह दुख पाएगी तो उस लड़की की आत्मा को भी कभी शांति नहीं मिलेगी। रुद्र ने मिस्टर सेठ को सतर्क किया कि वे किसी से भी कुछ ना कहे, अन्यथा वो मिस्टर सेठ से कभी दोबारा नहीं मिलेंगे। मिस्टर सेठ रुद्र के आगे गिड़गिड़ाए कि उस लड़के की जान जान बचा ले। रुद्र ने बताया कि उसकी जन्म कुंडली के हिसाब से उसकी आयु अठहत्तर साल है, जिसमें से पचपन साल से भी अधिक समय वह बिस्तर में बिताएगा।
क्योंकि आने वाले नौ सप्ताह के भीतर उसकी जो दुर्घटना होने वाली है, उसमें उसे लकवा मार जाएगा और सेहत को भारी नुकसान होगा। और मेरे विचार से इतनी लंबी उम्र के साथ रोज मरने से तो एक ही बार मर जाना बेहतर होगा। वे खुद को विकलांग कहलाना कभी पसंद नहीं करेगा। किसी दुखदाई घटना से लड़ने के लिए जो धैर्य, करुणा और बुद्धिमत्ता की आवश्यकता होती है, वो उस लड़के में नहीं है। उसके पास केवल उसके गुरु स्वामी अक्कलकोट महाराज की अनुकंपा है। उनके आशीर्वाद से ही उसका भाग्य पलटेगा और वह सालों साल के दुख और अपमान सहने की बजाय मुक्त हो जाएगा। इसलिए उसे दान और पूजा करने को कहा है। अब आप जाएँ और मेरे कहे अनुसार जैसा कहा वैसा करें, ताकि उस लड़के की मदद के साथ साथ उस लड़के की आत्मा को भी बचा पाएँ। मिस्टर सेठ ने रुद्र के पाँव छुए और चला गया। रुद्र को एहसास हुआ कि उन्होंने उसके नहीं, बल्कि उसके गुरु शिरडी के साईं बाबा के पाँव छुए हैं। मिस्टर सेठ के जाने के बाद रुद्र काफ़ी समय तक बरामदे में बैठकर सागर को निहारता रहा। धीरे धीरे उसकी आँखें बंद हो गई। वह अपने शरीर की एक एक कोशिका में कमज़ोरी महसूस करने लगा और वह बाबा की अनुपस्थिति को गहराई तक महसूस कर रहा था। वह अपने द्वारा होने वाली भविष्यवाणी के बारे में सोचने लगा, जो किसी ऐसे स्रोत से आ रही थी जो पूरे विश्व का नियंता है, जो हर जीव की नब्ज पर अपनी आकाशीय अंगुलियाँ रखता है। वह बाबा से इस बारे में बात करना चाहता था। तीन दिन बाद रुद्र जब कॉटेज लौटा तो वह बाबा के चिलम की गंध को महसूस कर सकता था। वह भागकर बरामदे में गया और बाबा के चरणों से लिपट गया। बाबा ने उसे बहुत प्यार किया और यकीन दिलाया कि वह बाबा के बताए नियमों का अच्छी तरह से पालन कर रहा था। रुद्र ने रोते हुए बाबा से प्रार्थना की कि वे उसे छोड़कर कभी ना जाए। वे उनके बिना जी नहीं सकता। बाबा ने उसे विश्वास दिलाया कि वो हमेशा उसके साथ ही रहते हैं। लेकिन यदि तुम चाहते हो कि गुरु या ईश्वर सदा तुम्हारे संग रहे तो तुम्हें भी हमेशा गुरु के साथ होना होगा। तुम जो बोओगे, वही तो काटोगे। रुद्र ने बाबा से उस लड़के के बारे में हुई भविष्यवाणियों के बारे में पूछा। उसने पूछा कि यदि उसकी भविष्यवाणी गलत निकली तो क्या होगा? बाबा ने रुद्र से कहा कि इसका मतलब तुम्हें बाबा के ऊपर विश्वास नहीं है? अब तुम सबसे पहले तो उस परम प्रकाश से प्रार्थना करो कि वह उसके शरीर, मन, आभामंडल, रक्त की प्रत्येक बूंद और डीएनए व प्रत्येक कोशिका को बुरे स्वास्थ्य व नकारात्मकता से मुक्त कर दे। तुम अपने संरक्षण, मार्गदर्शन और रक्षा के लिए प्रार्थना करो। रुद्र ने बाबा से क्षमा मांगी और अपने मन में उनके प्रति अपने भावों को प्रकट किया। उसने कहा कि जिस तरह सागर और लहरों में कोई अंतर नहीं, उसी तरह आप और ईश्वर एकाकार हैं। आप दोनों में कोई अंतर नहीं, लेकिन उसे खुद पर भरोसा नहीं, क्योंकि वह तो अपने ही बारे में सोचने की योग्यता नहीं रखता तो दूसरों की मदद कैसे कर सकता है? बाबा ने कहा कि वह तो दुनिया का बेहतरीन सर्जन है, जो दूसरों पर मुश्किल और जटिल जटिल से जटिल ऑपरेशन कर सकता है, लेकिन खुद को एक इंजेक्शन भी नहीं लगा सकता। लेकिन इसलिए सर्जन की काबिलियत पर संदेह तो नहीं कर सकते। इसलिए तुम कभी भी अपने ऊपर संदेह मत करना। दोस्तों, नेक्स्ट ऑडियो में लेखक ने किस तरह बाबा से आत्माओं के आपसी संबंध और माध्यम के बारे में विस्तार से ज्ञान प्राप्त किया, इसके बारे में जानेंगे। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। Thank you.